नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं, ज़रूर आप गार्डन लवर हैं या आप छत पर फूल या फल के पौधे उगाते हैं। तो अक्सर क्या होता है दोस्तों, हम छोटी-छोटी चीज़ें मिस कर जाते हैं जिसकी वजह से पौधे की ग्रोथ पे असर पड़ता है और हम उसे ध्यान नहीं देते और बाकी सारी ट्रीटमेंट करते रहते हैं। पर कभी-कभी क्या होता है कि छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान रखने से, देखने से हमारा पौधा काफ़ी अच्छे से उसमें ग्रो करता है। तो आज मैं इस छोटी सी वीडियो में उसी एक चीज़ के बारे में आपसे बात करूँगा जो कि कॉमन लैंग्वेज में कहें तो फोटोसिंथेसिस, जो पौधे पत्तों से अपने खाने को बनाने के लिए सूरज की रोशनी से अपना फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करते हैं, उसको आसान बनाना होता है। तो आप देखते हैं काफ़ी ज़्यादा डस्ट, धूल एक लेयर सी बन जाती है हमारे इस पौधे पे, पत्तों पे, जिसकी वजह से पौधे फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को आसानी से नहीं कर पाते हैं और अपना भोजन नहीं बना पाते हैं, जिसकी वजह से पौधों की पत्तियाँ पीली पड़ने लग जाती हैं, उनकी ग्रोथ में कमी आ जाती है। ये देखिए, आपको मैं दिखाऊं, देखिए एक लेयर जमी हुई है धूल की इस पत्ते पे, और इस लेयर के जमे होने की वजह से ये पौधा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को आसानी से नहीं कर पा रहा है। तो हमें इस जो गंदगी है इन पत्तों पे, इसकी नियमित तौर पे साफ सफाई रखना ज़रूरी है, जिससे कि पौधे की ग्रोथ में कोई रुकावट ना आए। इसमें जो भोजन बनाने की प्रक्रिया है प्रकाश संश्लेषण से, वो सुचारू रूप से चलती रहे। तो इसके लिए दोस्तों हमें करना कुछ नहीं है, सिंपल ये देखिए मेरा स्प्रे बोतल है जिसमें हम पानी भर लिए हैं और इसमें हम लेंगे शैम्पू या हैंड वॉश। दोस्तों शैम्पू और हैंड वॉश ही क्यों लेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि बालों में लगाने से शैम्पू हमारे बाल काफ़ी बाल काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं, तो ये सॉफ्ट हैं और जो डस्ट पार्टिकल हैं उन्हें काफ़ी ईजिली रिमूव कर देते हैं। हाँ, हमें ध्यान रखना है किसी भी तरह का कोई डिटर्जेंट हमें यूज़ नहीं करता है, यूज़ नहीं करना है, क्योंकि डिटर्जेंट जो होता है वो काफ़ी हार्ड होता है, वो पौधों को नुकसान पहुंचा सकता है। तो हमें वो शैम्पू या हैंड वॉश लेना, हैंड वॉश भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होता है, आप हाथों में यूज़ करते हो तो आपको पता चलता होगा। तो हमें आप एक लीटर पानी में चार से पाँच एम एल शैम्पू ले सकते हैं। मुझे अब चूँकि अपने पूरे गार्डन में इसका स्प्रे करना है तो मैं बड़े बकेट में उसमें करीब सात आठ लीटर की बाल्टी है, ये वो मेरा वो स्प्रेयर है, इसमें मैं लेके इसमें मिला रहा हूँ, इसको मिला लेना है। और मिलाने के बाद हमें अपने सभी पौधों पे, पौधों की पूरी पत्तियों पे अच्छे से इसे स्प्रे करना है, पौधों को सावर देना है, जिससे कि उस पर जितनी भी गंदगी है वो साफ हो जाए। अब इसे आप नॉर्मल पानी के साथ भी कर सकते हैं, पर नॉर्मल पानी के साथ क्या होता है दोस्तों ना कि जो डस्ट है वो उस पर थोड़ा आ, बैठ जाता है, चिपक जाता है। जब शैम्पू या हैंड वॉश आप डाल देंगे ना तो मैं आपको अभी रिजल्ट दिखाऊंगा उसका, बिल्कुल भी उस पर डस्ट रहेगा नहीं, पूरी तरह से डस्ट निकल जाएगा।
तो इस प्रकार से देखिए, ये पत्तों पे पूरा ऊपर से नीचे तक सभी तरह से इसको धुल लेना है। पौधे को पूरा अच्छे से एक कह लीजिए सावर देना है, जिससे कि जितनी भी पत्तियाँ हैं पौधों की काफ़ी अच्छे से धुल जाएँ और जितनी भी डस्ट पार्टिकल्स या फिर एक डस्ट लेयर बैठी हुई है वो साफ़ हो जाए। तो सभी पत्तों पे हम इस प्रकार से इसको धुल लेंगे और मैं आपको धुलने के बाद का इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगा कि कितने अच्छे से इससे पौधे की पत्तियां जो हैं काफ़ी अच्छे से साफ़ हो जाती हैं और उनका कलर भी आप देखिएगा कितना निखर के आता है। और इस साफ़ होने की वजह से जो सनलाइट में उनकी फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया है वो काफ़ी अच्छे से होगी और वो अपना भोजन काफ़ी अच्छे से बना सकते हैं।
तो दोस्तों देखिए, ये हमने पानी से अच्छे से पौधों को, पत्तियों को साफ़ कर लिया है और अब मैं आपको दिखाऊं, ये पत्तियां आप देख सकते हैं, इनका कलर आप देखिए कितना अच्छा, जो अभी तक डल नज़र आ रहा था वो कितना ग्रीन दिख रहा है और ये जितनी भी इस पे धूल मिट्टी थी वो सब अच्छे से साफ़ हो गई है। ये जो हल्का हल्का वाइट सा दिख रहा है आपको, ये आपको सबको पता है कि शैम्पू हमने यूज किया उसकी वजह से दिख रहा है। अभी थोड़ी देर बाद अगर आप 10 मिनट बाद देखेंगे तो ये पत्तियां बिल्कुल चमकती हुई दिखाई देंगी आपको, बिल्कुल ग्रीन। तो इस जो प्रक्रिया हमने अपनाई है पौधों को साफ करने के, पत्तियों को, इससे क्या होगा ना कि जो धूप से पौधे प्रकाश संश्लेषण से अपना खाना बनाएंगे, जो भी कुछ भी मिट्टी में होगा वो अच्छे से उसे एब्जॉर्ब करेंगे और पौधे के हर हिस्से तक वो जो न्यूट्रिशन हम मिट्टी में देते हैं और जो प्रकाश संश्लेषण से पौधे अपने लिए खुद बनाते हैं, पौधे के हर हिस्से में बराबरी बराबर मात्रा में पहुंचता रहेगा। इसलिए दोस्तों ये आप 15 से 20 दिन में एक बार जरूर करें ताकि आपको भी आपके पौधे की ग्रोथ में कोई रुकावट नज़र ना आए या कोई कमी नज़र ना आए कि आप भरपूर मात्रा में कंपोस्टिंग कर रहे हैं, सब कुछ ठीक से कर रहे हैं, फिर भी कोई ना कोई कमी पौधे में रह जा रही है। तो ये एक छोटी सी चीज़ है पर बहुत ही उपयोगी है, करके ज़रूर देखें। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।